आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपके पास कोई भी कंपनी का मोबाइल है और आप अपने मोबाइल के अंदर अपने पुरानी ईमेल आईडी को डिलीट करना चाहते हैं और आप एक नया ईमेल आईडी बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि पुरानी ईमेल आईडी को डिलीट करके एक नई ईमेल आईडी कैसे बनाई जाती है। तो हमारे पास एक ये मोबाइल है और हमारे पास एक ये मोबाइल है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले आपको बताएंगे कि अपनी पुरानी वाली ईमेल आईडी को डिलीट कैसे करते हैं। तो हमारे पास एक ये मोबाइल है और इस मोबाइल में हमारे पास एक पुराना वाला ईमेल आईडी है जिसे हम आपको डिलीट करके बताएंगे और इस वाले के अंदर हम आपको एक नया ईमेल आईडी बनाकर आपको दिखाएंगे। तो बस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, या फिर कहो तो हम आपको इस वाले मोबाइल पर दिखा सकते हैं, क्योंकि ये हमारे पास ओप्पो कंपनी का है, ये हमारे पास लावा का है और ये हमारे पास रेडमी का है। तो चलो हम यहाँ पर इसे करते हैं दूर और इसमें हम आपको बताते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि आखिरकार इसे डिलीट कैसे करना है अपनी पुरानी वाली आईडी को। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल को अनलॉक कर लेना है। अनलॉक करने के बाद आपका जो ईमेल आईडी है उसका आपको पासवर्ड पता होना चाहिए, तभी अपनी आईडी को आप डिलीट कर पाएंगे। इस बात को याद रखना है। उसके बाद अपना जीमेल आपको ओपन कर लेना है, जहां पर भी आपका जीमेल हो। उसके बाद यहां पर मिलेगा आपका प्रोफाइल और अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर मिलेगा मैनेज और आपको मैनेज पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। थोड़ा सा मात्र आप इंतजार करिएगा और एक नया पेज निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा होम, उसके बाद पर्सनल और उसके बाद डेटा। तो यहाँ पर आपको डेटा पर क्लिक करना है। जैसे आप डेटा पर क्लिक करेंगे आपके सामने डेटा एंड प्राइवेसी के सारे फीचर निकल कर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे की तरफ आना है। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा डिलीट योर गूगल अकाउंट और यहीं पर एक विकल्प मिलता है डिलीट एक गूगल सर्विस। तो आपको सर्विस पर क्लिक नहीं करना है, डिलीट योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज आएगा और अब आप यहां पर अपने आईडी को डिलीट कर सकते हैं। कोई भी आपको परेशानी यहां पर नहीं मिलती है। बस एक बात को याद रखना है कि अगर आपने इस ईमेल आईडी से कुछ भी अगर आपने चालू किया है तो सब कुछ आपका बंद हो जाएगा एक महीने के बाद। इस बात को याद रखना है। जैसे यूट्यूब चैनल हो गया, गूगल ड्राइव हो गया, कुछ भी अगर आपने चालू किया है तो सब कुछ आपका बंद हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा कंटिन्यू और आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपसे लॉक मांगेगा, आपका स्क्रीन का लॉक वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। और उसके बाद अब यहाँ पर आपके ईमेल आईडी का पासवर्ड मांगेगा, तो यहाँ पर अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड भी इंटर करना पड़ेगा। हमारे पास नहीं मांग रहा है, हो सकता है कि आपके भी मोबाइल में ना मांगे तो अच्छी बात है, अगर मांग रहा है तो फिर आपको पासवर्ड इंटर करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आपको ये दो टर्म एंड कंडीशन, इसे आपको एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर बताया जाता है कि आपका क्या-क्या चल रहा है इस ईमेल आईडी से और आपका क्या डिलीट होगा। तो अभी तो हमारा इस ईमेल आईडी से जीमेल बना हुआ है, कैलेंडर यूज हो रहा है और यहाँ पर कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन यूज हो रहा है, तो ये सारे हमारे डिलीट हो जाएंगे। उसके बाद इसे आपको एग्री करना है। एग्री करने के बाद अब यहाँ पर मिलेगा डिलीट अकाउंट का विकल्प और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा मात्र इंतजार करिएगा। जैसे आप इंतजार करिएगा आपके सामने ऑटोमेटिक ब्राउजर ओपन हो जाएगा। अगर ब्राउजर नहीं ओपन होता है तो यहीं पर आपको एक गूगल क्रोम का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप क्रोम पर क्लिक करिएगा और जैसे आप क्लिक करिएगा तो आपको सामने आ जाएगा your account and all its data have been deleted, यानी कि आपका गूगल अकाउंट और जितना सारा आपका डेटा था वो भी आपका डिलीट हो गया है। रिकवर योर अकाउंट, अगर आप इसे रिकवर करना चाहते हैं तो यहाँ पर मिलेगा एक्सीडेंटली डिलीटेड और इस अपने यानी कि इस अपने आईडी को रिकवर करना चाहते हैं तो फिर से अपने इस आईडी को एक महीने से पहले ही आपको लॉगिन कर लेना है। अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिएगा, फिर आपका ये डिलीट नहीं होगा। और अगर आपका ये डिलीट हो गया है और अपने मोबाइल से हटाना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पर आप क्लिक करिएगा या तो फिर आप आपका ऑटोमेटिक हट जाएगा। अगर ऑटोमेटिक नहीं हटता है तो आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करिएगा और उसके बाद सेटिंग पर क्लिक करिएगा। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट और आप इस पर क्लिक करिएगा, मैनेज अकाउंट पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे गूगल पर क्लिक करना है। जैसे आप गूगल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज आएगा, यहाँ पर मिलेगा गूगल, इस पर आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी आपकी मिल जाएगी और उस ईमेल आईडी को यहाँ से रिमूव कर देना है। तो ये हो गया कि अपने पुरानी वाली आईडी को डिलीट कैसे करना है। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि एक नया आईडी कैसे बनाना है। तो यहाँ पर हम आपको बताएंगे इस वाले मोबाइल के अंदर कि नया आईडी बनाया कैसे जाता है। तो सबसे पहले अपने मोबाइल को अनलॉक करिएगा। अनलॉक करने के बाद आप यहाँ पर आप अपने यूट्यूब एप्लीकेशन, जीमेल आईडी को, अपने गूगल को या फिर प्ले स्टोर को, किसी को भी आप ओपन कर लीजिएगा। तो हम तो यहाँ पर क्या करते हैं कि मान लेते हैं कि हम यहाँ पर प्ले स्टोर को या फिर हम अपने गूगल को ओपन कर लेते हैं, यानी कि ये हमारा रहा गूगल और यह रहा हमारा जीमेल। तो जीमेल को हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमारा पहले से जो लॉगिन है वो दिखाई देगा। हमें एक नया बनाना है, तो नया बनाने के लिए अपनी आईडी पर क्लिक करिएगा। आईडी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा ऐड अनदर अकाउंट और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आएगा, यहाँ पर मिलेगा गूगल और आपको गूगल पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करिएगा आपके सामने फिर से एक नया पेज आएगा, थोड़ा सा मात्र इंतजार करिए और आपके सामने इस तरीके से पेज जब आ जाए तो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और यहाँ पर अपना इंटर करना पड़ेगा। तो मान लीजिए यहाँ पर हमारे सामने आ चुका है इंटर योर ईमेल और फोन, यहाँ पर मिलेगा क्रिएट, तो आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे माई सेल्फ पर क्लिक कर देना है या माई यूज के लिए क्लिक कर देना है।
यहाँ पर अपना नेम डालना है। सबसे पहले अपना नेम, यानी कि जो भी आपका नेम हो वो आप डाल दीजिएगा। उसके बाद अपना लास्ट नेम डाल दीजिएगा और नेक्स्ट कर दीजिए। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज आएगा। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो आप यहाँ पर इंटर करिएगा। उसके बाद जो आपका जेंडर हो, जेंडर पर क्लिक करके अपना जेंडर आप चूज कर लीजिएगा, नेक्स्ट करिएगा। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे फिर से आपके सामने एक नया पेज आएगा। यहाँ पर आपका ईमेल आईडी ऑटोमेटिक बन जाएगा, यानी कि जनरेट हो जाएगा। अगर आपको इनमें से पसंद है तो आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी आपको पसंद हो। अगर आपको नहीं पसंद है तो क्रिएट पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर एक नया पेज आ जाएगा बनाने का विकल्प। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से बना भी सकते हैं, जो भी आप बनाना चाहते हैं, जिस तरीके से आप बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर बना लीजिएगा और नेक्स्ट करिएगा। अगर ये वाला ईमेल आईडी किसी ने नहीं बनाया होगा तो आपका बन जाएगा। अगर किसी ने बनाया है तो अगर आपको रेड कलर आ रहा है नीचे तो यहाँ पर आपको कुछ और भी अंक आपको ऐड करने होंगे इस तरीके से, और फिर आप यहाँ पर ट्राई करिएगा। यहाँ पर आप नेक्स्ट करिएगा और आपका बन जाएगा, या फिर आप यूज मोबाइल पर क्लिक करिएगा तो आपके मोबाइल नंबर से भी बन जाएगा। तो हम यहाँ पर यही वाला अपना ईमेल आईडी ले लेते हैं, जो हमें ये सेकेंड है ये हमें पसंद है। यहाँ पर पाल पी उनतीस अड़तालीस चार at the rate Gmail dot com, तो इसे हम ले लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, आपको हमेशा याद बना रहेगा और आपके मोबाइल में सेव हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड एंटर करना होता है। जो भी अपना पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो आप बना लीजिए। पासवर्ड को बनाते समय बस आपको एक बात को याद रखना है कि यहाँ पर आपका जो ये कीबोर्ड है, सबसे पहले आपको कम से कम दो या तीन अक्षर स्मॉल लेटर में डाल दे हैं, डाल देने हैं। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं स्मॉल लेटर में कुछ अक्षर अपने। तो यहाँ पर मैंने स्मॉल लेटर में डाल दिए हैं चार अक्षर। उसके बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको कैपिटल लेटर के अक्षर डाल देने हैं इस तरीके से। उसके बाद अब यहाँ पर ये कैरेक्टर अक्षर जो आपको दिख रहे हैं ये आपको इंटर कर देने हैं, जो भी आप इंटर करना चाहते हैं। उसके बाद अब आपको फिर से आपको यहाँ पर आना होगा। अब यहाँ पर आपको कैपिटल लेटर के डाल देने हैं, जैसे ये आपको कैपिटल लेटर में दिख रहे हैं आपको कैपिटल लेटर में ही डालने हो गए। तो कम से कम दो या तीन आपको अक्षर कैपिटल लेटर में डाल देने हैं। डालने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड देख लेना है और इसका आपको स्क्रीनशॉट भी ले लेना है ताकि आपके मोबाइल में सेव हो जाए, या फिर आप इसे कहीं पर नोट करके रख लीजिएगा ताकि अगर आपका फिर से ईमेल आईडी कहीं पर लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा तो आपका यही पासवर्ड रहेगा। इस बात को आपको याद रखना होगा। तो हम यहाँ से क्या करते हैं कि नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे हमारा पासवर्ड तो बन गया है। अब यहाँ पर आपसे बोला जाएगा ऐड फोन नंबर, तो यहाँ तो आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मोबाइल नंबर ऐड करने से ये हो जाएगा कि अपने इस वाले ईमेल आईडी को फिर आप इस वाले मोबाइल में लॉगिन करिए या फिर अपने इस वाले मोबाइल में लॉगिन करिए तो आपके मोबाइल नंबर से ही लॉगिन हो जाएगा। अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपके मोबाइल नंबर से ही एक नया पासवर्ड बन जाएगा। तो मोबाइल नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो अपने ईमेल आईडी में आप मोबाइल नंबर को जरूर ऐड कर दीजिएगा या फिर आप इसे बाद में भी ऐड कर सकते हैं, कोई भी परेशानी नहीं मिलेगी। तो हम तो यहाँ पर इसे बाद में ऐड करेंगे। ऐड करना है तो आपको यहाँ पर एस पर क्लिक करना है।
और उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने टर्म एंड कंडीशन का पेज आ जाएगा, I agree पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप I agree पर क्लिक करिएगा, अब आपके सामने फिर से एक नया पेज आएगा और आपका ईमेल आईडी बन के तैयार हो जाएगा। तो बस इतना ही तरीका है और इतना ही प्रोसेस है कि अपनी पुरानी वाली ईमेल आईडी को आप डिलीट करके एक नया ईमेल आईडी आप बना सकते हैं। बस आप पुरानी वाली ईमेल आईडी को आप एक महीने तक आप लॉगिन नहीं करेंगे, इस बात को याद रखना होगा। अब आपने जो ईमेल आईडी बनाई हुई है उसे देखना चाहते हैं तो यहाँ पर अपनी आईडी पर क्लिक करिएगा। जैसे आप आईडी पर क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा, ये वाला जैसा कि देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपका वो ईमेल आईडी दिखाई देगा जो आपने अभी अभी बनाया था, देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपका एक नया आईडी बन जाएगा और पुराना वाला आपका डिलीट भी हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे। अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।